Hello friends and dear students, सबसे पहले आपको आपके इसरो और इंस्ट्रक्टर्स के सारे जो एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर आपने इसरो का ये पेपर सॉल्व कर लिया तो मेरी गारंटी है बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाएंगे। आप पेपर को सॉल्व करने के कैपेबिलिटी आपके अंदर आ जाएगी। तो फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक फ्यूजन welding प्रक्रिया नहीं है? Which of the following is not a fusion welding process, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा friction stir welding, option D. यानी कि फ्रिक्शन स्टिर welding एक सॉलिड स्टेट welding है जिसके अंदर दो पार्ट को आपस में घर्षण करवाया जाता है और बाद में प्रेशर देके जॉइंट लगाया जाता है। तो इसमें किसी प्रकार का जॉबों के ऊपर हीट अलग से नहीं दी जाती है। ये एक फ्यूजन प्रोसेस नहीं है। बाकी अदर प्रोसेस जो है फ्यूजन प्रोसेस के अंदर आते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन सी विकृति नियंत्रण तकनीक है? Which of the following is a distortion control technique. यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि ये जो दिए गए विकल्प है ये इनमें से कौन सी जो टेक्निक बताई गई है वो डिस्टोर्शन को कंट्रोल करती है welding के दौरान। आपको पता है welding के दौरान डिस्टोर्शन आता है जिससे कि जॉब टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, चौड़ा सकड़ा हो जाता है, उसका अलाइनमेंट ख़राब हो जाता है, जॉब की जो बनावट है वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो इन सब डिस्टोर्शन से बचने के लिए जो हमारे पास टेक्निक है इस क्वेश्चंस के अंदर वो हो जाएगी ऑप्शन सी, दोनों, यानी कि वेल्ड अनुक्रमण, वेल्ड सीक्वेंस, यानी कि आपस में आमने सामने welding करते हैं, छोड़ छोड़ के welding करते हैं, ये सब टेक्निक्स होती है सीक्वेंस में welding करने की। तो ये इसके द्वारा भी हम डिस्टॉर्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरा हो गया पूर्व झुकाव, यानी कि प्री बेंडिंग, यानी कि welding करने से पहले थोड़ा सा जॉब को अपोजिट डायरेक्शन में हम झुका देंगे तो welding के दौरान वापस क्या है कि जॉब अपनी राइट स्थिति में आ जाता है। तो ये सब प्रोसेस क्या है कि डिस्टॉर्शन को कंट्रोल करने के होते हैं। आ गई बात समझ में? तो इस तरह से हम डिस्टॉर्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true. तो दिए गए विकल्पों में से पढ़ने के बाद में आपको पता चलेगा कि कोई सा भी स्टेटमेंट यहाँ पे ट्रू नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर। यानी कि fillet joint is stronger than butt joint, पहला स्टेटमेंट ये दिया गया है आपके सामने कि fillet joint is stronger than butt joint, यानी कि फिलेट जॉइंट बट जॉइंट से स्ट्रोंग होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। हमेशा बट जॉइंट स्ट्रोंगर होता है फिलेट जॉइंट से। ठीक है, इसके बाद में ये दिया गया है कि butt joint is 14.3 times stronger than fillet joint, यानी कि बट जॉइंट जो 14.3 गुणा अधिक शक्तिशाली होता है फिलेट जॉइंट से। तो इतना भी स्ट्रॉन्ग नहीं होता, चौदह गुना बहुत होता है। तो ये भी कोई जम नहीं रहा कि ये स्ट्रॉन्ग इतना हो सकता है या फिर ये स्टेटमेंट अपना सही हो रहा है, तो ये भी स्टेटमेंट अपना गलत है। तीसरा है पट्टी का जोड़ और ले, लेकिन जोड़ समान रूप से मजबूत होते हैं। देखिए हिंदी तो यहाँ समझ में नहीं आएगी आपको, आप इंग्लिश जितना पेपर के अंदर समझ सकते हैं उतना आप हिंदी नहीं समझ पाएंगे, चाहे आप हिंदी क्षेत्र से हो चाहे इंग्लिश क्षेत्र से हो। आप इंग्लिश को थोड़ा प्रेफर करें, इंग्लिश को थोड़ा अपने स्ट्रॉन्ग करें तो आपको पेपर सोल्व करने में मज़ा आएगा, अच्छा लगेगा और जो रियल क्वेश्चन की जो क्वेश्चन हमसे कहना चाह रहा है वो समझ में आएगा। तो क्वेश्चन हमसे इसमें कह रहा है, देखिए समझिए इसको, fillet joint and butt joint are equally strong, यानी कि फिलेट जॉइंट और बट जॉइंट दोनों समान रूप से स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। यहाँ पे ये आना चाहिए था कि fillet joint sorry butt joint stronger होता है फिलेट जॉइंट, यानी कि हमेशा बट जॉइंट मजबूत होता है फिलेट जॉइंट की तुलना में। तो ये स्टेटमेंट सही हो सकता है। बाकी इस प्रकार का कोई स्टेटमेंट यहाँ नहीं है, तो तीनों स्टेटमेंट गलत है। तो इसमें से हमारा राइट आंसर आ जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चंस को पूरा समझे, अच्छे से उसको रीड करें, उसके बाद में समझ के ही क्वेश्चंस का आंसर दें, क्योंकि एक, एक क्वेश्चन भी बहुत महत्व रखता है आपके लिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, फेरस मिश्र धातु की welding से संबंध में सही कथन का चयन करें। Select the correct statement respect to welding ferrous alloy, यानी फेरस अलॉय यानी कि लोह धातु, यानी कि जैसे माइल्ड स्टील हो गया या मीडियम कार्बन स्टील हो गया, यानी फेरस अलॉय जिसके अंदर लोह है, ठीक है, उस मेटल के संबंध में welding के रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो सही है। पहला स्टेटमेंट हम रीड कर लेते हैं, weldability increase with increase in carbon content, यानी कि अगर हम किसी भी मेटल के अंदर कार्बन कंटेंट इंक्रीज करते हैं, ठीक है, तो वेल्डेबिलिटी इंक्रीज होती है। तो ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? ये स्टेटमेंट गलत है। जब कार्बन कंटेंट किसी मेटल के अंदर बढ़ता है तो वेल्डेबिलिटी इंक्रीज नहीं होती है। ठीक है, दूसरा कंटेंट, दूसरा जो हमारा स्टेटमेंट है वो पढ़ लेते हैं, weldability decrease with increase carbon content. देखिए ये स्टेटमेंट पढ़िए आप, वेल्डेबिलिटी डिक्रीज यानी वेल्डेबिलिटी घटती है जब इंक्रीज होता है कार्बन कंटेंट। यानी अगर किसी मेटल के अंदर हम कार्बन कंटेंट बढ़ाएंगे तो वेल्डेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। तो ये स्टेटमेंट भाई साहब बिल्कुल सही है। कार्बन बढ़ता है तो वेल्डेबिलिटी मेटल की घटती है और कार्बन घटता है तो वेल्डेबिलिटी बढ़ती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है, आपको बाकी स्टेटमेंट पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, सटासट आप टिक लगा दीजिए, आपका ये विकल्प ओके है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में welding का ऑटोजीनस मोड संभव है? In which of the following process autogenous mode of welding is possible? जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option C, electron beam welding. देखिए ऑटोजीनस का मतलब क्या होता है? ऑटोजीनस वो welding प्रोसेस होते हैं जो सॉलिड स्टेट welding प्रोसेस होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर किसी भी प्रकार की हम फिलर रोड का उपयोग नहीं करते हैं, जहाँ पर हम जोड़े जाने वाले मेटल्स को फ्यूज़ नहीं करते हैं। सॉलिड स्टेट welding होती है, फ्रिक्शन से हम उनको वेल्ड करते हैं या हम किसी भी रेडिएंट एनर्जी का उपयोग करते हुए जब हम welding करते हैं तो वो सॉलिड स्टेट welding प्रोसेस होता है। ठीक है, तो इन दिए गए विकल्पों में से बाकी सारे विकल्प जो हैं फ्यूजन welding के प्रोसेस हैं। देख लीजिए, आप देख सकते हैं एक शील्डेड मेटल arc welding, ये भी सॉलिड, ये सॉरी फ्यूजन welding है। Metal inert gas mig welding भी फ्यूजन welding है और submerged arc welding ये भी फ्यूजन welding है। हमारा जो राइट आंसर है इसमें ऑटोजीनस यानी कि सॉलिड स्टेट welding और जिसमें किसी भी प्रकार का फिलर रोड का उपयोग नहीं होता, वो एक ही ऑप्शन है हमारा इलेक्ट्रॉन बीम welding. ठीक है, तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन समझ के आंसर देना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस स्थिति में welding में फ्यूजन डिफेक्ट की कमी हो जाएगी? Which of the following condition will result in lack of fusion in welding? यानी कि दिए गए पैरामीटर में से कौन सा वह पैरामीटर है जिसको आप सही से सेट नहीं करेंगे तो आपके welding में लैक ऑफ फ्यूजन का डिफेक्ट आ सकता है। तो जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि अगर आपके welding के दौरान कम करंट है तो भी लैक ऑफ फ्यूजन आ सकता है। दूसरा, हाई welding स्पीड, अगर आपकी welding स्पीड हाई है, आप जल्दी जल्दी इलेक्ट्रोड चला रहे हैं, welding की जो गन है उसको आप फास्ट चला रहे हैं, तो भी आपके लेक ऑफ फ्यूजन welding के अंदर आ सकती है। दूसरा, इसके अलावा बात की जाए लो हीट इनपुट, अगर मेटल अच्छे से गर्म नहीं हो रहा है, मेटल अच्छे से फ्यूज नहीं हो रहा है, तो भी आपके ये लेक ऑफ फ्यूजन डिफेक्ट आ सकता है। तो इसमें सभी जो है विकल्प राइट है, सभी विकल्प सही हैं कि इन तीनों पैरामीटर को आपको सेट करके ही welding करनी है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, डीसी आर्क welding प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? In a DC arc welding process which of the following statement is true, जिसमें से हमारा राइट आंसर आ जाएगा पहला ही ऑप्शन इसमें राइट है, positive terminal has more heat, यानी कि डीसी welding के अंदर आपको पता है पोलरिटी का उपयोग करते हैं और पोलरिटी के अंदर पॉजिटिव पोल होता है उसके ऊपर हीट अधिक होती है, समझे बात नहीं? तो पॉजिटिव पोल के ऊपर हीट ज़्यादा होती है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है, तो यही आंसर हो जाएगा हमारा ए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ना क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में हस्तचालित welding संभव नहीं है? In which of the following process hand hold manual welding is not possible, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option C, laser beam welding. Laser beam welding जो है पूरी तरह से ऑटोमेटिक प्रोसेस है, वैक्यूम चैम्बर के अंदर की जाती है, तो इसमें आप अपने हाथ से उस welding को परफॉर्म नहीं कर सकते, पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम होता है। ठीक है, इसके अलावा जो सारी प्रोसेस है वो ऑटोमेटिक भी हो सकती है और मैनुअल भी हो सकती है, लेकिन ये जो प्रोसेस है वो उसके अंदर मैनुअल प्रोसेस बिल्कुल भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल नहीं है कि आप मैनुअल चला सकते हैं, पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है लेजर बीम welding में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सामग्री की वेल्डेबिलिटी मुख्य रूप से निर्भर करती है। Weldability of a material predominantly depend on upon, यानी कि दिए गए विकल्पों में से वह कौन सा कंटेंट है जिसके ऊपर किसी भी मेटल की वेल्डेबिलिटी निर्भर करती है, जिसमें हमारा राइट आंसर है option C carbon content. Metal के अंदर जितने कार्बन है उसकी परसेंटेज के आधार पर जो मेटल है हमारा उसकी वेल्डेबिलिटी डिपेंड होती है। अगर कार्बन कंटेंट किसी मेटल के अंदर ज़्यादा है तो उसकी वेल्डेबिलिटी कम हो जाती है। कार्बन कंटेंट यदि किसी मेटल के अंदर कम है तो उसकी वेल्डेबिलिटी अच्छी रहती है। ठीक है, तो कार्बन कंटेंट बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है वेल्डेबिलिटी के लिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, पैंतालीस ए के वर्तमान पंद्रह वी के वोल्टेज और पैंतालीस एम एम प्रति मिनट की welding गति के साथ जी टी डब्ल्यू यानी कि tig welding प्रक्रिया के लिए गर्मी इनपुट की गणना करें। Calculate the heat input for a G T W TIG welding process with current of 45 ampere, voltage of 15 volt and welding speed of 45 minute प्रति एम एम। यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि आप जॉब के ऊपर हीट इनपुट कितना आने वाला है उसकी कैलकुलेट करना है। आपको दिया हुआ है 45 ampere, 15 voltage and 45 mm प्रति मिनट welding स्पीड आपको दी हुई है। अब आप इन पैरामीटर को सेट करते हुए अगर आप welding करते हैं तो जॉब के ऊपर हीट इनपुट कितना आएगा उसकी आपको कैलकुलेशन करनी है। देखिए, अगर आपको ये क्वेश्चंस आपने सोल्व नहीं किया है, कैलकुलेट नहीं किया है, तो इसमें आप कोई भी तुक्का नहीं लगा सकते, ये आपको समझना होगा। ठीक है, तो मैं बता देता हूँ। देखिए, इसको जो सोल्व करने का फॉर्मूला है मैं बता देता हूँ कि आपको इसको किस तरह से सोल्व करना होता है। इसको सोल्व करने के लिए एक फॉर्मूला दिया हुआ है, वो होता है volt into ampere into sixty divided travel speed. इस फॉर्मूले का आप उपयोग करेंगे तो आसानी से, चाहे कितना भी आपको पैरामीटर दिया हुआ हो, आप आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम सोल्व कर लेते हैं। देखिए, वोल्टेज कितना है 15 इंटू एम्पियर कितना दिया दिया हुआ है 45 एंड 60 हम यहाँ पे लिख देंगे। नीचे लिखना है हमें ट्रेवल स्पीड। ट्रेवल स्पीड कितनी है, हमारी ट्रेवल जो स्पीड है वो है 45। ठीक है, तो 45 से 45 कट जाएगा, 15 छिक्के 90 और एक जीरो आ जाएगी। तो यहाँ पे नौ सौ, 900 हमारा कैलकुलेशन आया है, तो 900 देख लीजिए, ये ऑप्शन आपका बी 900 जूल प्रति एम एम आपका ये आंसर आ जाएगा। और कितना आसानी से आंसर आ गया है आप देख सकते हैं। कैलकुलेशन हम सोच रहे थे कि पता नहीं कैसे होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया प्याज की अंगूठी के दोष से संबंधित है? Which of the following process is associated to onion rings defect, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन A, friction stir welding. Friction stir welding के अंदर ये डिफेक्ट कॉमन है। फ्रिक्शन स्टर welding के अंदर में आप देख सकते हैं इस चित्र के अंदर लास्ट में ये एक रिंग टाइप में एक डिफेक्ट रह जाता है, एक क्रेटर जो अपने नॉर्मल welding के अंदर क्रेटर रहता है उसी हिसाब से फ्रिक्शन स्टर welding के लास्ट में भी ये गोल गोल रिंग टाइप में डिफेक्ट रह जाता है, जो कि प्याज का जो रिंग होता है ना, अंदर प्याज को काटेंगे तो ला बारीक बारीक अगर प्याज को काटेंगे लंबा लंबा तो आपने देखा होगा कि जिस जिस तरह से प्याज की रिंग बनती है ना गोल गोल, उसी हिसाब से यह देखिए कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डिफेक्ट बन जाता है, इसमें होल भी रह जाता है और मार्क बन जाता है गोल गोल। यही डिफेक्ट जो है फ्रिक्शन स्टर welding के अंदर कॉमनली आता है। ठीक है, तो इसमें हमारा राइट आंसर आपने देख लिया है, ऑप्शन ए इज राइट. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से किस श्रेणी की welding प्रक्रिया में ऊष्मा स्रोत का अधिकतम शक्ति घनत्व होता है? Which of the following categories of welding process has maximum power density of heat source? यानी कि किस welding प्रोसेस के अंदर हमें मैक्सिमम यानी कि सबसे अधिक डेंसिटी वाले पावर सोर्स की आवश्यकता होती है। ये पूछा जा रहा है कि दिए गए विकल्पों में से वह कौन सा welding प्रोसेस है जिसके अंदर बहुत ही शक्तिशाली हीट सोर्स का उपयोग किया जाता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, बीम welding प्रक्रिया। यानी कि बीम welding प्रोसेस एक एडवांस प्रोसेस है जिसके अंदर शक्तिशाली बीम यानी कि शक्तिशाली रेडिएंट एनर्जी जॉब के ऊपर अप्लाई की जाती है, जिसके लिए हमें बहुत ही पावरफुल डेंसिटी की हीट चाहिए, तो उसके लिए हम पावरफुल सोर्स का उपयोग करते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, शुद्ध टंगस्टन का गलनांक क्या होता है? What is the melting point of pure tungsten? जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, चौंतीस सौ बाईस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, टाइटेनियम welding के दौरान ऑक्सीकरण से बचा जा सकता है। Oxidation during titanium welding is avoided through, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन है हमारा welding inside a glove box with inert atmosphere, यानी कि आप किसी वैक्यूम चैम्बर के अंदर welding करेंगे, साथ में इनर्ट गैस भी उस वैक्यूम चैम्बर के अंदर है, तो उससे भी हम टाइटेनियम welding का जो हमारा जॉब है उसको ऑक्सीडेशन से बचा सकते हैं। दूसरा विकल्प अपने पास जो है वो है using shielding and trailing gas, यानी कि अगर आप welding के दौरान शील्डिंग गैस का उपयोग करेंगे, ट्रेलिंग गैस का आप उपयोग करेंगे, तो उससे भी हम टाइटेनियम का जो हमारा जॉब है उसको ऑक्सीडेशन से बचा सकते हैं। तो ये दोनों मेथड कारगर साबित हैं, उपयोगी हैं टाइटेनियम को वेल्ड करने के लिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से किस तत्व का घनत्व सबसे कम है? Which of the following element has the lowest density, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन, बताइए, ऑप्शन बी मैग्नीशियम। ठीक है, मैग्नीशियम का जो भार है वो सबसे हल्का होता है, बाकी के जो ऑप्शन दिए गए हैं लेड, टाइटेनियम, एल्यूमिनियम, इन सब की अपेक्षा मैग्नीशियम का जो भार है डेंसिटी के हिसाब से वो सबसे कम होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 16, निम्नलिखित में से कौन सी welding प्रक्रिया संयोजन एक हाइब्रिड welding प्रक्रिया है? Which of the following welding process combination is a hybrid welding process, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option C, laser welding plus G T W, laser beam welding and plus साथ में जो दूसरी welding शामिल की गई है वो है tig welding. इन दोनों को मिलाकर एक नई welding की जो शुरुआत की गई है हमारी जो है हाइब्रिड welding प्रक्रिया कहलाती है। welding करना इतना आसान बना दिया है इस welding प्रोसेस ने और बहुत ही स्मूथ welding करता है। आप कभी आपको देखने का मौका मिले तो ज़रूर देखना, ये welding बहुत ही शानदार welding प्रोसेस है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, GTW welding प्रक्रिया में डाउन स्लोप करंट का उपयोग करके निम्नलिखित में से किस दोष से बचा जा सकता है? In GTW TIG welding process which of the following defect is avoided by using down slope current, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी क्रेटर, यानी कि डाउन स्लोप जो करंट की जो टेक्निक है उसके द्वारा हम क्रेटर डिफेक्ट को बिल्कुल रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। कैसे हो होता है आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, पल्स tig welding के अंदर ये आपका सिस्टम लगा रहता है, जिसमें क्या रहता है जब आप welding स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करते समय 10-15 सेकंड के लिए करंट ज़्यादा रहता है, जिससे क्या होता है कि पेनिट्रेशन अच्छा आता है। बाद में क्या है कि जैसे जैसे आप welding करते करते आगे बढ़ेंगे तो करंट ऑटोमेटिक कम होता रहता है, कम होता है, जिससे क्या है कि जॉब के ऊपर हीट इनपुट कंट्रोल रहता है, यानी कि ज़्यादा ओवर हीट नहीं होता है जॉब। और welding बीड के लास्ट में ओवर हीटिंग की वजह से जो क्रेटर बनता है, हमेशा आपने देखा होगा वे arc welding में भी जॉब के बीड के जो लास्ट में क्रेटर बन जाता है, वो इसके अंदर समस्या बिल्कुल नहीं आती है, क्योंकि लास्ट में जॉब ओवर हीट होता ही नहीं है, क्योंकि करंट ऑटोमेटिक इसमें रिड्यूस होता रहता है। जैसे जैसे जॉब के ऊपर हीट इनपुट ज़्यादा आएगा, करंट धीरे धीरे कम होता रहेगा। तो welding के बीड के लास्ट में भी हम अच्छी बीड वहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हैं। क्रेटर का जो डिफेक्ट अधिकतर welding के अंदर आता है उसको हम रिमूव कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन गैस मेटल arc welding में मेटल ट्रांसफ़र का तरीका नहीं है? Which of the following is not a mode of metal transfer in gas metal arc welding. देखिए क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि mig welding के अंदर मेटल ट्रांसफ़र के तीन मोड होते हैं, ठीक है। welding के अंदर जो मेटल ट्रांसफ़र होता है ना जॉब के ऊपर, उसके तीन मेथड होते हैं। तो इनमें से कौन सा वो ऑप्शन दिया गया है जो इन तीनों मेथड के अलावा है, यानी कि जो मेटल ट्रांसफ़र का मोड नहीं है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए रेजिस्टेंस मेटल ट्रांसफ़र, यानी कि रेजिस्टेंस मेटल ट्रांसफ़र का कोई भी मोड हमारे mig welding के अंदर नहीं है। बाकी ग्लोबुलर ट्रांसफ़र का उपयोग भी हम mig welding के करते हैं, स्प्रे ट्रांसफ़र का उपयोग भी हम mig welding में करते हैं, और शॉर्ट सर्किट ट्रांसफ़र का भी उपयोग हम mig welding के अंदर करते हैं। तो इन तीनों मोड का उपयोग हम मेटल ट्रांसफ़र यानी कि welding करने के लिए mig welding में करते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, टंगस्टन का उपयोग tig welding प्रक्रिया में इलेक्ट्रोड के रूप में किया जाता है क्योंकि इसकी यानी कि tungsten is used as electrode in GTW welding process because of its, यानी कि tig welding के अंदर टंगस्टन इलेक्ट्रोड का उपयोग करने का कारण क्या है, ये हमसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है, जिसमें हमारा राइट आंसर है option D high melting point, यानी कि इसका जो गलनांक बिंदु है वो सबसे अधिक होता है, ये हाई टेम्परेचर पर भी टिका रहता है, पिघलता नहीं है। तो हाई टेम्परेचर पर welding परफॉर्म करने के लिए ही हम tig welding के अंदर टंगस्टन इलेक्ट्रोड का उपयोग करते हैं, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, वेल्ड दक्षता क्या है? व्हाट इज वेल्ड एफिशिएंसी? इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, वेल्ड की ताकत डिवाइडेड बाय आधार सामग्री की ताकत, यानी कि स्ट्रेंथ ऑफ द वेल्ड, यानी कि welding की जो हमारी बीड है उसकी स्ट्रेंथ को अगर हम डिवाइड करेंगे बेस मेटल की स्ट्रेंथ से, तो उसकी जो हमारी कैलकुलेशन आएगी वो हमारी क्या हो जाएगी, वेल्ड की एफिशिएंसी, यानी कि welding की दक्षता आ जाएगी, welding की क्षमता आ जाएगी। ठीक है, welding कितनी मजबूत है उसका कैलकुलेशन आ जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ऊष्मा ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? What is the SI unit of heat energy? जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, जूल। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मोनल किसका मिश्र धातु है? Monel is an alloy of, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, निकल और तांबा। यानी कि जो मोनल मेटल होता है, ये जो मोनल मेटल जो मिश्र धातु होती है ये किन से मिलकर बनी होती है? निकल और कॉपर से मिलकर बनी होती है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, A S M E का मतलब है, यानी कि ए एस एम ई की फुल फॉर्म क्या होती है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा American Society of Mechanical Engineering. ये हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी आ जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा वॉल्यूमेट्रिक एनडीटी विधि है? Which of the following is a volumetric NDT method, यानी कि दिए गए विकल्पों में से वह कौन सा टेस्टिंग मेथड है जो वॉल्यूमेट्रिक एनडीटी यानी वॉल्यूमेट्रिक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग, जिसके अंदर तरंगों का उपयोग करते हुए हम जॉब की टेस्टिंग करते हैं। ये एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होता है जिसको हम वॉल्यूमेट्रिक एनडीटी भी कहते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चुंबकीयकरण परीक्षण का उपयोग करके निम्नलिखित में से किस स्टील का परीक्षण नहीं किया जा सकता, जिसमें हमारा राइट आंसर आएगा option A, austenitic stainless steel, क्योंकि ये जो स्टील होती है ये फेरस के जो कंटेंट होते हैं इसमें बहुत कम होते हैं, यानी कि ना के बराबर होते हैं। और जो हम चुंबकीय परीक्षण करते हैं वो करते हैं फेरस मेटल के ऊपर। तो ये तीनों जो मेटल हैं, ferritic, stainless steel, mild steel and steel alloy, ये सब क्या है कि फेरस मेटल है। इनके ऊपर हम एनडीटी आसानी से कर सकते हैं मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, in gas metal arc welding the polarity uses, यानी कि gas metal arc welding MIG welding में किस पोलरिटी का प्रयोग हम करते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option B, direct current electrode positive, यानी कि डायरेक्ट करंट डीसीईपी पोलरिटी का उपयोग हम mig welding के अंदर करते हैं। जो कौन सी पोलरिटी हो गई, रिवर्स पोलरिटी। याद रखना रिवर्स पोलरिटी को हमेशा डीसीईपी के नाम से भी जानते हैं, या फिर रिवर्स पोलरिटी भी इसको हम कह सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रोड जो होता है, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव पोल के साथ जुड़ा होता है और जो हमारा जॉब है वो नेगेटिव पोल के साथ जुड़ा होता है, इसलिए इसको डीसीपी कहते हैं और रिवर्स पोलरिटी भी कहते हैं। ठीक है, तो याद रखना हमेशा, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जामों में मैंने भी देखा है कि mig welding के अंदर कौन सी पोलरिटी उपयोग करेंगे तो वो होगी रिवर्स पोलरिटी। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, शुद्ध टंगस्टन या जीटीडब्ल्यू welding प्रक्रिया पर सेरेटेड टंगस्टन से बने इलेक्ट्रोड को प्राथमिकता दी जाती है, इसकी क्या वजह है? Electrode made of serrated tungsten is preferred over pure tungsten for GTW welding process because of its, यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि जीटीडब्ल्यू welding में प्योर टंगस्टन इलेक्ट्रोड की जगह पर सेरेटेड टंगस्टन से बने इलेक्ट्रोड को अधिक प्राथमिकता दी जाती है, यानी कि सेरेटेड टंगस्टन इलेक्ट्रोड का उपयोग अधिक किया जाता है, जिसकी क्या वजह है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, यानी कि इसके अंदर जो है इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्षमता अच्छी होती है, करंट वहन क्षमता भी अच्छी होती है। तीसरा, संदूषण का प्रतिरोध, रेजिस्टेंस टू कॉन्टेमिनेशन, यानी कि ये जल्दी घिसता नहीं है, जल्दी ख़राब नहीं होता है और ख़राब होकर या टूट कर हमारे वेल्ड मेटल के अंदर मिक्स नहीं होता है। तो ये तीनों विशेषताओं की वजह से प्योर टंगस्टन की जगह हम सेरेटेड टंगस्टन इलेक्ट्रोड का प्रयोग tig welding के अंदर अधिकतर करते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, E seven zero one eight electrode की न्यूनतम तन्यता ताकत है।
Minimum tensile strength of E seven zero one eight electrode, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी सत्तर हज़ार पी एस आई। यानी कि जो सेवन जीरो वन एट इलेक्ट्रोड होता है, आपने देखा होगा, उपयोग भी किया होगा, मैं भी अक्सर उपयोग करता हूँ जब welding करता हूँ। तो इस इलेक्ट्रोड की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो मिनिमम जो होती है सत्तर हज़ार पी एस आई होती है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में केशिका क्रिया शामिल है? Which of the following process involve capillary action, जिसमें हमारा राइट आंसर है option B and option D. अगर आप इसमें बी लगाएंगे तो भी सही है और डी लगाएंगे तो भी सही है, दोनों के अंदर कैपिलरी एक्शन होता है, ब्रेजिंग एंड सोल्डरिंग दोनों में। ठीक है, कैपिलरी एक्शन क्या होता है? नैरो से नैरो गैप में भी अगर मेटल खींचकर अंदर तक पूरा पेनिट्रेट हो जाता है, जो भी हम वेल्ड कर रहे हैं, जो भी हम मेटल को जोड़ रहे हैं, वो, वो पिघला हुआ मेटल अंदर तक, अंदर तक खींचकर चला जाता है, पूरे जॉइंट में भर जाता है, उसी को हम कैपिलरी एक्शन कहते हैं। जिस तरह से आपने देखा होगा कि एक दीपक जलाते हैं तो दीपक जब जलता है तो पूरे दीपक के अंदर जो ऑयल भरा होता है पूरा ऑयल ऊपर आकर जलता है, जलता है ना, तो लास्ट में दीपक खाली हो जाता है। उसी प्रकार से जब हम पिघला हुआ मेटल जॉइंट के ऊपर डालते हैं, चाहे वो सोल्डरिंग हो चाहे ब्रेजिंग हो, तो वो पिघला हुआ लिक्विड मेटल अंदर जॉइंट के अंदर खिंच जाता है, जॉइंट के अंदर प्रवेश कर जाता है और पूरे जॉइंट को कवर कर लेता है। इसी को कैपिलरी एक्शन कहते हैं और ये ब्रेजिंग एंड सोल्डरिंग दोनों प्रोसेस के अंदर होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, तापीय चालकता की इकाई कौन सी है? What is the unit of thermal conductivity, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा option V, W oblique M oblique K. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, डाइपेनिट्रेट परीक्षण द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा दोष निर्धारित किया जा सकता है? Which of the following defect can be determined by the dye penetrate testing, आपने सुना होगा डाई पेनिट्रेट टेस्ट एक नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है जिसके अंदर डाई का प्रयोग करते हुए हम जॉब के अंदर जो भी क्रैक्स वगैरह, डिफेक्ट वगैरह उसके अंदर आ गए हैं उसको इंडिकेट कर पाते हैं। तो इनमें से कौन से डिफेक्ट हैं जिनको डाई पेनिट्रेट टेस्ट के द्वारा हम डिटेक्ट कर सकते हैं? तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, क्रेटर दोष। मैं आपको बता देता हूँ, एम्बेडेड जो क्रैक्स हैं वो सरफेस के नीचे अंदर आंतरिक क्रैक्स होती हैं, ठीक है। आंतरिक क्रैक्स को हम फाइंड नहीं कर सकते डाई पेनिट्रेट टेस्ट से, आई बात समझ में। और आंतरिक जो पोरोसिटी बन जाती है जॉब के अंदर, बाहर कोई पोरोसिटी नहीं है, जॉब के अंदर एम तीन एम एम अंदर, चार एम एम अंदर भी होल्स बन जाते हैं, इस बबल्स रह जाते हैं, तो उनको हम डाई पेनिट्रेट टेस्ट से फाइंड नहीं कर सकते। तो इसमें हमारा एक ही आएगा ऑप्शन सी, क्रेटर जो है उसमें हम डाई पेनिट्रेट टेस्ट के द्वारा आसानी से उसका पता लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया एक स्थिर वोल्टेज शक्ति स्रोत का उपयोग करती है? Which of the following process use a constant voltage power source, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। इन सभी प्रोसेस के अंदर हम कांस्टेंट वोल्टेज पावर सोर्स का उपयोग करते हैं। mig welding हो गया, फ्लक्स कोर्ड arc welding हो गया, submerged arc welding हो गया। इन तीनों प्रोसेस के अंदर हम कांस्टेंट वोल्टेज टाइप की जो हम welding मशीन है उसका उपयोग करते हैं, जिसके अंदर वोल्टेज स्थिर रहता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, क्रिस्टल जाली में बीसीसी दर्शाता है। BCC in crystal lattice denotes, यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि बीसीसी की फुल फॉर्म क्या है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, शरीर केंद्रित घन, बॉडी सेंट्रल क्यूबिक को हम बीसीसी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म के अंदर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, रूटाइल इलेक्ट्रोड कोटिंग का बना होता है। Rutile electrode coating is made of, यानी कि रूटाइल टाइप का जो इलेक्ट्रोड आता है उसकी कोटिंग किस टाइप की होती है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन C titanium oxide coating. यानी कि जो रूटाइल इलेक्ट्रोड होते हैं वो टाइटेनियम ऑक्साइड टाइप की कोटिंग से बने होते हैं। ये जो इलेक्ट्रोड होते हैं ये जनरल पर्पज़ होते हैं, यानी कि नॉर्मल जो कार्य में उपयोग होते हैं वो इलेक्ट्रोड टाइटेनियम ऑक्साइड ही होते हैं, जिनको रूटाइल इलेक्ट्रोड बोला जाता है। इन इलेक्ट्रोड का जो स्लैग होता है वो आसानी से रिमूव हो जाता है। 6013 इलेक्ट्रोड देखा होगा, नॉर्मल इलेक्ट्रोड है, हर जगह उपयोग किया जाता है, वो इलेक्ट्रोड रूटाइल इलेक्ट्रोड ही होता है, उसी को टाइटेनियम ऑक्साइड इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित में से किस तत्व का गलनांक सबसे कम होता है? जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी गैलियम। गैलियम जो आ, मेटल होता है इसका जो टेम्परेचर है वो सबसे कम होता है। इसका जो टेम्परेचर होता है वो 29.6 डिग्री सेल्सियस ही होता है, यानी कि उनतीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर होता है। बाकी आप देख सकते हैं लीड का जो टेम्परेचर होता है वो 327.5 होता है। कॉपर का जो है एक हज़ार तिरासी डिग्री सेल्सियस होता है और एल्यूमिनियम का 660 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है। तो सबसे कम इन दिए गए विकल्पों में से जो मेल्टिंग पॉइंट है वो गैलियम का ही है, 29.6 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, सामान्य उच्च गति वाले स्टील में शामिल है, यानी कॉमन हाई स्पीड स्टील कौन सी है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए 18% tungsten, 4% chromium and 1% vanadium. इन तीनों मेटल से मिलकर जो हमारा नया मेटल तैयार होता है वो हाई स्पीड स्टील होता है। इस स्टील का प्रयोग हम कटिंग टूल्स बनाने के लिए करते हैं। होती है हाई कार्बन स्टील से दो गुना क्षमता होती है किसी भी जॉब को फास्ट काटने की। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, इस्पात मिश्र धातुओं में सल्फर और फास्फोरस है। Sulphur and phosphorus in steel alloys are, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए कम गलनांक तत्व, लो मेल्टिंग पॉइंट एलिमेंट। यानी कि किसी भी स्टील के अंदर सल्फर और फास्फोरस जो है वो प्रतिकूल ही प्रभाव डालते हैं। देखिए सल्फर क्या करता है, जब किसी धातु को हाई टेम्परेचर पर गर्म करते हैं तो सल्फर क्या करता है, उस धातु को ब्रिटल बना देता है। और फास्फोरस क्या करता है, जब किसी धातु का टेम्परेचर कम होता है तो उस समय ये धातु को ब्रिटल बना देता है। तो ये दोनों ही एलिमेंट किसी भी स्टील के लिए लाभदायक नहीं होते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, एसिटिलीन गैस का आणविक सूत्र क्या है? What is the molecular formula of acetylene gas, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, सी टू एच टू। ठीक है, कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर जो गैस बनी हुई होती है वो एसिटिलीन कहलाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, रेंगना घटना अधिक प्रबल होती है, creep phenomenon is more predominant in, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, उच्च तापमान पर, यानी कि हाई टेम्परेचर पर। देखिए मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन में इसमें क्या कहना चाह रहा है। ये है मटेरियल साइंस का क्वेश्चन। जब मेटल का डिफॉर्मेशन होता है तो अधिक पॉसिबिलिटी जो होती है डिफॉर्मेशन की वो होती है हाई टेम्परेचर के अंदर। जब कोई मेटल स्ट्रेस के अंदर रहता है, जब किसी मेटल के ऊपर स्ट्रेस क्रिएट किया जाता है तो डिफॉर्म होने की एक प्रोसेस होती है। ठीक है, स्टार्टिंग में जो डिफॉर्मेशन आती है वो कम आती है। ठीक है, नॉर्मल टेम्परेचर पर जो डिफॉर्मेशन होती है वो कम होती है। ठीक है, लेकिन डिफॉर्मेशन जो होती है वो स्थायी होती है। हल्की सी भी डिफॉर्मेशन होगी वो स्थायी डिफॉर्मेशन होती है, जिसको, अ, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन कहते हैं। ठीक है, मेटल ट्रा-, अ, मेटल प्लास्टिक डिफॉर्मेशन उसको कहा जाता है। ये स्थिर डिफॉर्मेशन होती है और ये बढ़ती रहती है। जब मेटल को हीट दी जाती है तो ये डिफॉर्मेशन बहुत अधिक बढ़ जाती है, जिससे कि मेटल लास्ट में फेल हो जाता है। तो यही है कि क्रीप फिनोमिनन का मतलब होता है कि डिफॉर्मेशन कब अधिक होती है, मेटल डिफॉर्मेशन कब अधिक होती है। तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा हाई टेम्परेचर पर मेटल की डिफॉर्मेशन अधिक रहती है, यानी कि उस समय चांस रहते हैं कि मेटल हमारा फेल हो सकता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनकोनल इज ए, इनकोनल क्या है, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, निकल बेस मिश्र धातु। इनकोनल जो ये मेटल होता है इसके अंदर काफ़ी विशेषताएं रहती हैं। ये कोरोजन रेजिस्टेंस रहता है, ऑक्सीडेशन रेजिस्टेंस रहता है और इसके अंदर जो स्ट्रेंथ होती है वो भी अच्छी होती है। तो इनकोनल एक अच्छी मिश्र धातु है जिसका उपयोग काफ़ी जगह किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, थर्मोप्लास्टिक घटकों की welding के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? Which of the following process is most commonly use for welding of thermoplastic components, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, अल्ट्रासोनिक welding का। यानी कि थर्मोप्लास्टिक या कागज़ को भी अगर वेल्ड करना है तो वहाँ पर अल्ट्रासोनिक welding का प्रयोग किया जाता है। इसके अंदर साउंड वेव्स का और वाइब्रेशन का उपयोग किया जाता है। ठीक है, वाइब्रेशन एंड साउंड वेव का उपयोग करते हुए welding परफॉर्म की जाती है। तो थर्मोप्लास्टिक हो, यानी कि जो आपने देखा होगा ट्यूब, ट्यूब आपने देखा होगा लोशन की ट्यूब होती है, जैसे जालिम लोशन की ट्यूब आती है या मूव की ट्यूब आती है, तो ट्यूब को आप पीछे से देखोगे तो एक जॉइंट रहता है। वो जॉइंट आपको पता है किससे जोड़ा जाता है? वो अल्ट्रासोनिक welding से ही जोड़ा जाता है। तो चाहे प्लास्टिक हो या कागज़ की भी पॉलीथीन आपने देखी होगी कि उसके चारों तरफ जॉइंट रहता है। कागज़ की पॉलीथीन आती है ना कपड़े वाली, उसके चारों तरफ क्या रहता है? जॉइंट रहता है, और आप खींचेंगे तो वो जॉइंट निकल जाता है। तो वो जो जॉइंट बनाया जाता है वो भी किसका बना होता है? अल्ट्रासोनिक welding के द्वारा ही बनाया जाता है। तो आगे बात समझ में, अल्ट्रासोनिक बहुत ही उपयोगी चीज़ है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, tig welding प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किस ध्रुवता के परिणाम स्वरूप गहरी पैठ होती है? In TIG welding process which of the following polarities result in deeper penetration? यानी कि tig welding में कौन सी पोलरिटी के उपयोग से हमें गहरा पेनिट्रेशन प्राप्त होता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड नेगेटिव, यानी कि D C E N, D C E N, यानी कि अगर हम स्ट्रेट पोलरिटी, स्ट्रेट यानी कि पॉजिटिव पोलरिटी का उपयोग करेंगे तो उससे हमें tig welding के अंदर गहरा पेनिट्रेशन प्राप्त होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आपको पता चल गया mig welding में आप रिवर्स पोलरिटी का प्रयोग करेंगे और tig welding में आप स्ट्रेट पोलरिटी का प्रयोग करेंगे। ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, तड़का एक है, टेम्परिंग इज ए, टेम्परिंग क्या है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, तनाव से राहत प्रक्रिया, यानी कि स्ट्रेस रिलीविंग प्रोसेस। टेम्परिंग क्या है? स्ट्रेस रिलीविंग प्रोसेस है। welding के दौरान जॉब में क्या होता है? स्ट्रेस क्रिएट होता है। हमारे welding जॉइंट में क्या होता है? स्ट्रेस क्रिएट होता है। उस स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए हम टेम्परिंग करते हैं और वो टेम्परिंग करने से क्या होता है कि हमारा जो है जॉब के ऊपर से स्ट्रेस रिलीव हो जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, PQR का क्या अर्थ है? What is the full form of PQR? जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा procedure qualification record, option A इसमें राइट आएगा।
प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, ई सेवन जीरो वन एट इलेक्ट्रोड के लिए उपयुक्त है। E seven zero electrode is suitable for, यानी कि ई सेवन जीरो इलेक्ट्रोड के उपयोग हम welding की किस पोजीशन के लिए कर सकते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, सभी स्थिति में, यानी कि इलेक्ट्रोड जो हमारा है ई सेवन जीरो वन एट जो इलेक्ट्रोड है, इसका उपयोग हम आल पोजीशन की welding में कर सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित में से कौन सा धातु ऑक्साइड टंगस्टन इलेक्ट्रोड में डोपिंग के रूप में उपयोग नहीं किया जाता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का। बाकी हम थोरिएटेड इलेक्ट्रोड भी यूज करते हैं, आपको पता है, सेरिएटेड इलेक्ट्रोड भी करते हैं जिसमें हम सेरियम का उपयोग करते हैं, ले-, लिथेनियम का उपयोग भी हम टंगस्टन इलेक्ट्रोड को बनाने के लिए करते हैं, लेकिन हम कभी भी एल्यूमिनियम ऑक्साइड का उपयोग टंगस्टन इलेक्ट्रोड बनाने के लिए नहीं करते हैं, इसलिए हमारा राइट आंसर सी आ जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, हरे रंग की कोडिंग के साथ G T W TIG welding electrode indicate करता है। G T W TIG welding electrodes with green coding indicate, यानी कि वो टंगस्टन इलेक्ट्रोड जिसके ऊपर ग्रीन कलर की पट्टी लगी होती है या ग्रीन कलर की कोडिंग करी हुई रहती है, तो वो कौन सा इलेक्ट्रोड रहता है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, शुद्ध टंगस्टन। यानी कि शुद्ध टंगस्टन का इलेक्ट्रोड अगर यदि बना हुआ है तो उसके ऊपर कोडिंग आती है, वो आती है ग्रीन कलर की पट्टी उसके ऊपर की हुई रहती है। ठीक है, तो वो इलेक्ट्रोड आप समझ जाएंगे कि वो इलेक्ट्रोड कौन सा है, शुद्ध टंगस्टन इलेक्ट्रोड है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, welding प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, यानी कि आपको welding करना है तो दिए गए विकल्पों में से किस ऊर्जा का प्रयोग welding के लिए किया जाता है, तो इसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, इन सभी प्रकार की ऊर्जा का उपयोग welding के लिए किया जाता है। लाइट एनर्जी का उपयोग भी किया जाता है, जैसे रेडिएटन सॉरी जैसे रेडिएंट एनर्जी welding की जाती है, यानी कि अल्ट्रासोनिक welding हो गई, लेजर बीम welding हो गई, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बीम welding हो गई। इसमें क्या होता है, रेडिएंट एनर्जी का प्रयोग किया जाता है ना, तो उसमें लाइट एनर्जी का उपयोग करते हुए हम welding करते हैं। दूसरा हो गया ऊष्मा ऊर्जा, हीट एनर्जी। हीट एनर्जी आपको पता है कि arc welding करने के लिए हम हीट एनर्जी का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तीसरी हो गई सी, ध्वनि ऊर्जा यानी कि साउंड एनर्जी। आपको पता है अल्ट्रासोनिक welding के लिए हम साउंड एनर्जी और वाइब्रेशन का प्रयोग करते हैं, तो इसलिए इन सभी का उपयोग welding के अंदर किया जाता है। तो इन तीनों का उपयोग हम यहाँ पे बता देंगे, तो उपरोक्त सभी यहाँ पे आंसर हमारा आ जाएगा। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, इलेक्ट्रॉन बीम welding में किया जाता है। Electron beam welding is carried out, यानी कि इलेक्ट्रॉन बीम welding कहाँ परफॉर्म की जाती है, ये हमसे इसमें पूछा गया है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, निर्वात वातावरण, यानी कि वैक्यूम एटमॉस्फेयर, यानी कि चारों तरफ, तरफ से कवर रहता है, ऐसा स्पेस बनाया जाता है welding के लिए जहाँ पर वो जो स्पेस है पूरा कवर रहता है वैक्यूम में, ठीक है। ऐसी जगह पर हम जो है इलेक्ट्रॉन बीम welding परफॉर्म करते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, अ, 50, welding तकनीक जिससे welding उपकरण को एक स्थिर वर्कपीस के चारों ओर घुमाया जाता है कहलाती है। Welding technique whereby the welding tool is rotate around the static workpiece is called, यानी कि welding के समय जॉब एक जगह फिक्स है और उस जॉब के चारों तरफ घूमकर हमारी welding मशीन welding कर रही है, हमारा टूल welding कर रहा है, तो ऐसी प्रोसेस को हम कौन सी welding प्रोसेस कहेंगे? उसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा कक्षीय welding. क्या कहेंगे? ऑर्बिटल welding प्रोसेस को कहा जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, निम्न में से कौन एक प्रकार का स्टेनलेस स्टील नहीं है? देखिए स्टेनलेस स्टील कई प्रकार के होते हैं, तो इन दिए गए विकल्पों में से कौन सी एक स्टेनलेस स्टील का टाइप्स नहीं है, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा reactide stainless steel, option D है हमारा इसमें राइट आ जाएगा कि ये जो टाइप है ये स्टेनलेस स्टील का टाइप नहीं है। बाकी ऑस्टेनिटिक स्टेनलेस स्टील भी आती है, मार्टेंसिटिक स्टेनलेस स्टील भी आती है और फेरेटिक स्टेनलेस स्टील भी मार्केट में हमें देखने को मिलती है, लेकिन ये जो टाइप है ये स्टेनलेस स्टील का टाइप नहीं है, तो ये आंसर डी हम इसमें क्लिक कर देंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, लोहे में कार्बन की अधिकतम घुलनशीलता है, maximum solubility of carbon in iron, यानी कि आयरन के अंदर कार्बन कितना मिलाया जा सकता है, मैक्सिमम कितना कार्बन आयरन के अंदर मिलाया जा सकता है, तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 6.67% हम मैक्सिमम कार्बन जो है स्टील के अंदर मिक्स कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, फ्लैशबैक अरेस्टर का उपयोग किया जाता है। Flashback arrester are use in, यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि फ्लैशबैक अरेस्टर का उपयोग कौन सी प्रोसेस के अंदर किया जा सकता है या करते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी गैस welding में, यानी कि फ्लैशबैक अरेस्टर का उपयोग गैस welding के अंदर ही किया जाता है फ्लैशबैक और बैकफायर से बचने के लिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग GMAW प्रक्रिया के परिरक्षण के लिए नहीं किया जाता है? Which of the following gas is not use for shielding in GMAW, यानी कि दिए गए विकल्पों में से वह कौन सी गैस है जिसका उपयोग हम mig welding के अंदर शील्डिंग गैस के रूप में उपयोग नहीं करते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि ये जो नाइट्रोजन गैस है ये एक शील्डिंग गैस नहीं होती है। बाकी हम आर्गन का उपयोग भी शील्डिंग के रूप में करते हैं, आर्गन प्लस कार्बन डाइऑक्साइड का भी हम शील्डिंग के रूप में करते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का भी हम शील्डिंग गैस के रूप में mig welding के अंदर उपयोग करते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, वेल्ड के रेडियोग्राफिक परीक्षण के लिए किन किरणों का उपयोग किया जाता है? Which of which rays are use for radiographic testing of weldment, यानी कि आपने सुना होगा कि वेल्ड का एक्सरे टेस्ट किया जाता है, तो उसमें जो किरणें हम उपयोग करते हैं वो कौन सी किरणों का उपयोग करते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर है गामा रेज, यानी कि जॉब की एक्सरे टेस्ट करने के लिए हम गामा किरणों का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, एक वेल्ड धातु में देरी से क्रैकिंग का कारण होता है। Delayed cracking in a weld metal is cause because of, यानी कि कोई भी हमने जॉब को वेल्ड कर दिया है और वेल्ड करने के कुछ देर बाद में अगर क्रैक आ रहा है तो वह किसकी वजह से आ रहा है, जिसमें हमारा राइट आंसर है option C dissolve H two, यानी कि जॉब के अंदर अगर हाइड्रोजन गैस की मात्रा रह गई है हमारे welding बीड के अंदर, अगर हाइड्रोजन गैस का कुछ थोड़ा बहुत भी वॉल्यूम रह गया है तो उसकी वजह से हमारे बीड के अंदर क्रैकिंग आ सकती है। उसमें हो सकता है थोड़ी देर बाद में क्रैकिंग आए, लेकिन वो उसकी वजह से क्रैकिंग आ रही है तो उसका मतलब क्या है कि हाइड्रोजन गैस हमारे वेल्ड मेटल के अंदर रह गई थी। ठीक है, तो इसी की वजह से जो हमारे क्रैक्स आते हैं बाद में वो हाइड्रोजन गैस की वजह से ही आते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, इलेक्ट्रोड को बेक करने की क्रम में किया जाता है। Baking of electrode is carried out in order to. आपने सुना होगा कि इलेक्ट्रोड को बेक करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोड को बेक करना क्या कहलाता है, जिसमें हमारा राइट आंसर है, इसका मतलब होता है नमी हटा देना, रिमूव मॉइस्चर। आपने देखा होगा कि जब हम इलेक्ट्रोड का उपयोग करते हैं तो थोड़ी देर उसको ओवन के अंदर गर्म करते हैं। ये प्रोसेस क्या होता है, बेकिंग ऑफ इलेक्ट्रोड। इलेक्ट्रोड को मॉइस्चर यानी कि इलेक्ट्रोड के ऊपर जो कोटिंग के अंदर नमी आ जाती है, इलेक्ट्रोड के ऊपर नमी आ जाती है, उसको रिमूव करने के लिए हम इलेक्ट्रोड को बेक करना कहते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is correct, जिसमें हमारा राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, सिक्स जी स्थिति में योग्य वेल्डर सभी पदों पर वेल्ड कर सकता है। Welder qualified in six G position can weld in all position. या जो वेल्डर सिक्स जी पोजीशन के अंदर welding कर सकता है वो किसी भी पोजीशन में welding करने में सक्षम होता है। यानी कि six G welder, six G certified welder all position के अंदर welding कर सकता है। Over hand, down hand and vertical, flat position, six G position, यानी कि हर टाइप की पोजीशन में वो welding कर सकता है। Six G welder all position के अंदर welding करने में सक्षम होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, H equal I square R T को के रूप में जाना जाता है। H equal I square R T is known as, यानी कि ये जो रेजिस्टेंस हीट का फॉर्मूला है वो किस नियम के अंतर आता है, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, जूल का तापन का नियम, यानी जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग। इस लॉ के अंदर ये फॉर्मूला बताया गया है जो कि हमारे रेजिस्टेंस हीट को बताता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, एक परमाणु में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? In an atom which of the following statement is correct, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं। और पूरे 60 क्वेश्चंस के साथ हमने ये पेपर कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पेपर के अंदर दिए गए हैं और सारे क्वेश्चंस का लेवल भी बहुत अच्छा है। तो हर प्रकार के एग्ज़ाम और हर टाइप के पेपर में आपको ये पेपर बहुत ही हेल्प करने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप हम तैयारी करें और आपको आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए फिर से मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।